Welcome to GK GS with Manish sir. आज 20 फरवरी 2023 है और आज के जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर होंगे वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 20 केंद्रों पर पर्यटक थानों का उद्घाटन किया है? तो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री ने साथियों 20 केंद्रों पर पर्यटक थाने का उद्घाटन साथियों किया है। अब आंध्र प्रदेश के द्वारा साथियों किया गया है तो आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या है? अमरावती साथियों। आंध्र प्रदेश के गवर्नर कौन हैं? तो एस अब्दुल नजीर आंध्र प्रदेश के नए गवर्नर बने हैं। साथियों आज आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि राज्यपाल की नियुक्ति करता कौन है, इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। और आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी। आंध्र प्रदेश में राज्यसभा 11 है और लोकसभा 25 है। श्री वेंकटेश्वर राष्ट्रीय उद्यान आंध्र प्रदेश में है। पुलिकट लेक वन्य जीव अभ्यारण्य आंध्र प्रदेश में है। नागार्जुन श्रीशैलम वन्य जीव अभ्यारण्य भारत का सबसे बड़ा बाघ रिजर्व है और यह कहां पर है? तो आंध्र प्रदेश में है। साथियों भारत में कितने बाघ रिजर्व हैं, इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। साथियों पापी कोडा नेशनल पार्क कहाँ है? तो आंध्र प्रदेश में है। फलों के उत्पादन में प्रथम स्थान पर आंध्र प्रदेश है। और साथियों फलों का अध्ययन किसमें होता है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। विनाइल के बैनरों पर आंध्र प्रदेश ने प्रतिबंध लगाया है। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने देश का सबसे छोटा रॉकेट आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित इसे साथियों किया है। और भारत की पहली मुस्लिम शिक्षिका कौन है? तो फातिमा शेख है, जिसके पाठ को साथियों आंध्र प्रदेश ने अपने स्कूल में शामिल किया है। अब अगला प्रश्न है आपका, कौन सा यूरोपीय देश मासिक धर्म की छुट्टी प्रदान करने वाला कानून पारित करने वाला पहला देश बन गया है? तो साथियों स्पेन। स्पेन ने साथियों मासिक धर्म की छुट्टी का कानून पारित करने वाला दुनिया का पहला देश साथियों बना है। अब स्पेन साथियों, तो स्पेन की राजधानी क्या है? मैड्रिड। स्पेन के प्रधानमंत्री कौन है? तो पेड्रो सांचेज हैं स्पेन के प्रधानमंत्री। और स्पेन की करेंसी क्या है? तो यूरो है स्पेन की करेंसी साथियों। अब अगला प्रश्न है, विश्व का पहला बादल निर्मित प्रदर्शन उपग्रह कौन सा है? तो जानूस फर्स्ट विश्व का पहला बादल निर्मित प्रदर्शन उपग्रह है साथियों। अब इसे लॉन्च किसने किया है? तो इसरो ने किया है। ISRO Indian space research organisation, जिसका हेडक्वार्टर है बेंगलोर में, और इसकी स्थापना हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को, और इसके संस्थापक है विक्रम साराभाई। और इसके चेयरमैन वर्तमान में कौन है? तो एस सोमनाथन है इसरो के चेयरमैन साथियों। साथियों इसरो के प्रथम चेयरमैन कौन थे? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अब अगला प्रश्न है आपका, कौन इंटरनेशनल क्रिकेट में 100 टेस्ट मैच खेलने वाले भारत के तेरहवें खिलाड़ी बने हैं? तो चेतेश्वर पुजारा 100 टेस्ट मैच खेलने वाले भारत के तेरहवें खिलाड़ी हैं साथियों।
अब साथियों इनका संबंध क्रिकेट से है, तो क्रिकेट की सर्वोच्च संस्था का नाम क्या है? तो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, जिसका हेडक्वार्टर है दुबई में। और इसकी स्थापना हुई थी 15 जून 1909 को। और इसके चेयरपर्सन कौन है? तो ग्रेग बार्कले हैं। इसके सीईओ हैं जियोफ एलर्डिस। और BCCI board of control for cricket in India, इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। और इसकी स्थापना हुई 1928 को। और इसके प्रेसिडेंट कौन बने हैं बीसीसीआई के? तो रोजर बिन्नी है बीसीसीआई के प्रेसिडेंट। साथियों यूट्यूब के नए सीईओ कौन बने हैं? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। साथियों क्रिकेट का जन्म कब कहाँ हुआ था? तो इंग्लैंड में साथियों क्रिकेट की शुरुआत हुई थी। अब इंग्लैंड, तो इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन है? ऋषि सुनक हैं इंग्लैंड के प्रधानमंत्री। साथियों इंग्लैंड के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। क्रिकेट में Ranji trophy, Irani trophy, Vijay Hazare trophy, Moin ud Daula gold cup, Cooch Behar cup, Duleep trophy, champions trophy, Wills trophy, Asia cup और एशेज कप साथियों किस खेल में दिया जाता है? तो क्रिकेट में दिया जाता है। अब अगला प्रश्न है आपका, वर्ल्ड बैंक ने भूकंप प्रभावित तुर्की के लिए कितने अरब डॉलर की सहायता की घोषणा की है? तो 1.78 अरब डॉलर साथियों। कितना? तो 1.78 अरब डॉलर साथियों। तुर्की की साथ साथियों राजधानी क्या है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अब वर्ल्ड बैंक, तो मैंने बताया था कुछ दिनों पहले आपको कि वर्ल्ड बैंक के चेयरमैन थे डेविड मालपास, जिन्होंने इस्तीफा दिया था अपने पद से। और वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? वॉशिंगटन में। साथियों माइक्रोसॉफ्ट का हेडक्वार्टर भी साथियों वॉशिंगटन में ही है। और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड अर्थात अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का हेडक्वार्टर भी कहाँ है? तो वॉशिंगटन में है। इसकी स्थापना हुई थी वर्ल्ड बैंक की जुलाई 1944 में। कब हुई? तो जुलाई 1944 में वर्ल्ड बैंक की स्थापना हुई। साथियों भारत ने तुर्की की मदद करने के लिए कौन से ऑपरेशन की शुरुआत की है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको साथियों। अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में दो दिवसीय ग्लोबल टेक समिट कहाँ आयोजित होगा? तो यह साथियों होगा विशाखापट्टनम में। और मैंने बताया था कुछ दिनों पहले कि आंध्र प्रदेश की नई राजधानी साथियों क्या होगी? तो विशाखापट्टनम होगी। साथियों आपको ऑप्शन में दिख रहा होगा हैदराबाद, तो हैदराबाद किस नदी के किनारे है, दिल्ली किस नदी के किनारे है और अहमदाबाद किस नदी के किनारे है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको साथियों। साथियों हैदराबाद, तो हैदराबाद को साथियों क्या एक उपनाम भी दिया गया साथियों हैदराबाद का, क्या पाक कला का शहर। यूनेस्को ने हैदराबाद को बोला है पाक कला का शहर साथियों। और साथियों अहमदाबाद को बोला जाता है भारत का बोस्टन और भारत का मानचेस्टर। क्या बोला जाता है? तो भारत का बोस्टन और भारत का मानचेस्टर अहमदाबाद का उपनाम है।
अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में भारत अमेरिका संयुक्त अभ्यास तारकस का छठा संस्करण कहाँ संपन्न हुआ है? तो चेन्नई में साथियों संपन्न हुआ है। कहाँ हुआ है? चेन्नई में। और चेन्नई का उपनाम है सुपर प्रसारित नगर के उपनाम से जानते हैं चेन्नई को। और कोलकाता को बोलते हैं भारत का टॉलीवुड, डायमंड हार्बर कोलकाता को बोलते हैं। साथियों डायमंड हार्बर कोलकाता को बोलते हैं, तो डायमंड सिटी किसे बोलते हैं? साथियों मुंबई, मुंबई को बोलते हैं साथियों क्या? तो मैंने कई बार बताया आपको, मुंबई को फिल्म नगरी के नाम से जानते हैं मुंबई को। और अहमदाबाद को बोलते हैं भारत का बोस्टन और भारत का मानचेस्टर, जो मैंने भी जस्ट बताया साथियों आपको। अब अगला साथियों देखते हैं कि और कौन-कौन से अभ्यास जो महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो वज्र प्रहार सैन्य अभ्यास भारत और अमेरिका के बीच होता है। युद्धाभ्यास सैन्य अभ्यास ये भी भारत और अमेरिका के बीच होता है। सिलिनेक्स सैन्य अभ्यास भारत और श्रीलंका के बीच होता है। दोस्ती सैन्य अभ्यास भारत, मालदीव और श्रीलंका के बीच होता है। मित्र शक्ति सैन्य अभ्यास भारत और श्रीलंका के बीच होता है। समुद्र शक्ति सैन्य अभ्यास भारत और इंडोनेशिया के बीच होता है। सूर्य किरण सैन्य अभ्यास भारत और नेपाल के बीच होता है। सूर्य किरण सैन्य अभ्यास। हैंड इन हैंड सैन्य अभ्यास भारत और चीन के बीच होता है। वरुण सैन्य अभ्यास भारत और फ्रांस के बीच होता है। संप्रीति सैन्य अभ्यास भारत और बांग्लादेश के बीच होता है। इंद्र सैन्य अभ्यास भारत और रूस के बीच होता है। अजय वॉरियर सैन्य अभ्यास भारत और ब्रिटेन के बीच होता है। अजय वॉरियर सैन्य अभ्यास। धर्म गार्जियन सैन्य अभ्यास भारत और जापान के बीच होता है। विनवैक्स सैन्य अभ्यास भारत और वियतनाम के बीच होता है। अल नगाह सैन्य अभ्यास भारत और ओमान के बीच होता है। गरुड़ शक्ति सैन्य अभ्यास भारत और इंडोनेशिया के बीच होता है। ऑस्ट्रा हिंद सैन्य अभ्यास भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच होता है। हरिमौ शक्ति सैन्य अभ्यास ये भारत और मलेशिया के बीच होता है। हरिमौ शक्ति सैन्य अभ्यास। अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में जी ट्वेंटी संस्कृति कार्य समूह की बैठक कहाँ आयोजित होगी? तो ये साथियों आयोजित होगी मध्य प्रदेश का एक शहर है खजुराहो, यहीं पे साथियों ये आयोजित होगी। और साथियों मैंने अभी जस्ट बताया साथियों कि दिल्ली साथियों आपका दिल्ली है यमुना नदी के किनारे। दिल्ली कौन से नदी किनारे है? तो यमुना रिवर के किनारे है साथियों दिल्ली। अब साथियों मध्य प्रदेश में होगा यह, तो मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? भोपाल है मध्य प्रदेश की राजधानी। मध्य प्रदेश के गवर्नर कौन है? तो मंगू भाई छगन भाई पटेल है मध्य प्रदेश के गवर्नर। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान है। मध्य प्रदेश में राज्यसभा ग्यारह है और लोकसभा उनतीस है। ओंकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान, डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान और कूनो राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो मध्य प्रदेश में है। 2023 के सत्रहवां भारतीय प्रवासी दिवस का आयोजन कहाँ हुआ? तो मध्य प्रदेश के इंदौर में हुआ। देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा इंदौर में है। राजा भोज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भोपाल में है। एशिया का सबसे बड़ा बायो सीएनजी प्लांट की शुरुआत कहाँ हुई है? तो इंदौर में हुई है। डिजिटल एड्रेस के साथ इंदौर शहर देश का पहला स्मार्ट सिटी बना है साथियों। मध्य प्रदेश का स्कूल अब सप्ताह में एक बार बैगलेस होगा।
पहली बार अपनी वार्षिक वित्तीय योजना के रूप में बाल बजट मध्य प्रदेश ने पेश किया है। बालिकाओं के लिए पंख अभियान की शुरुआत मध्य प्रदेश ने की है। पुलिस कर्मियों को करमवीर पुरस्कार देने की घोषणा मध्य प्रदेश ने की थी। दीदी वाहन सेवा की शुरुआत गर्भवती महिलाओं के लिए इसने किया है। और खेलो इंडिया गेम्स 2023 का आयोजन कहाँ हुआ? तो मध्य प्रदेश में हुआ साथियों। और साथियों, इसमें विजेता टीम कौन है और उसको कितना मेडल मिला साथियों, तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। लाडली बहना योजना की शुरुआत कहाँ हुई? तो मध्य प्रदेश में हुई साथियों। तो ये था साथियों आज का आपका महत्वपूर्ण करंट अफेयर। कुछ नए राज्यपाल बने हैं साथियों भिन्न भिन्न राज्यों के, उसको भी देखते हैं। जैसे अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल कौन बने हैं? तो कैवल्य त्रिविक्रम परनाइक बने हैं। असम के कौन बने हैं? तो गुलाब चंद कटारिया बने हैं। आंध्र प्रदेश के बने हैं एस अब्दुल नजीर। छत्तीसगढ़ के बने हैं विश्वभूषण हरिचंद्रन। और साथियों झारखंड के राज्यपाल कौन बने हैं? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। बिहार के राज्यपाल बने हैं राजेंद्र विश्वनाथन आर्लेकर। महाराष्ट्र के राज्यपाल बने हैं रमेश बैस। कौन बने हैं? रमेश बैस। मेघालय के बने हैं फागू चौहान। सिक्किम के बने हैं लक्ष्मण प्रसाद आचार्य। और हिमाचल प्रदेश के कौन बने हैं? तो शिव प्रताप शुक्ल बने हैं हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल साथियों। और लद्दाख साथियों, जहां पर एशिया का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है हेमिस नेशनल पार्क, यहाँ के भी उपराज्यपाल साथियों बने हैं डॉक्टर बी डी मिश्रा। कौन बने हैं? तो डॉक्टर बी डी मिश्रा साथियों। कल मैंने आपसे साथियों तीन प्रश्न पूछे थे। दिव्य कला मेला 2023 का आयोजन भारत के किस शहर में हुआ? तो मुंबई में हुआ। भगवत बलीपा नारायण भगवत का संबंध किस नृत्य से है? तो यक्षगान से है साथियों। और यक्षगान किस राज्य का मुख्य लोक नृत्य है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। भारत की पहली फ्रोजन लेक मैराथन की मेजबानी कौन करेगा? तो लद्दाख करेगा साथियों। और लद्दाख के किस झील में साथियों यह होगा? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको साथियों। आज का आपका प्रश्न है जिसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको साथियों, हाल ही में किस मंत्रालय ने M passport police app launch किया है? दूसरा प्रश्न है आपका, हाल ही में किस राज्य का कोल्लम जिला ने सर्वश्रेष्ठ जिला पंचायत के लिए स्वराज ट्रॉफी 21 से 22 पुरस्कार जीता है? और आखिरी प्रश्न आपका साथियों है जिसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको, किस राज्य में पहला राज्य स्तरीय झींगा मेला का आयोजन हुआ है? तो ये सारे प्रश्न का जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको साथियों। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।